कपालभाति क्रिया बहुत हल्के हल्के, घर में या किसी को भी आप देखो कि वो ऐसे कपालभाति कर रहे हैं या घड़ी लगा लिए और करते जा रहे हैं, तो उनको रोको, मना करो कि ऐसे कपालभाति नहीं करते। कपालभाति क्या है, एक तो खाली पेट, पेट साफ आपका होना चाहिए, और उसके बाद आप करो तो ये ध्यान रखो कि सांस छोड़े तो पेट भीतर गया, ऑटोमेटिक श्वास आ गया। फिर धीरे धीरे इस प्रक्रिया को, स्पीड को बढ़ा सकते हैं, लेकिन घड़ी देख कर नहीं या गिनती करके नहीं। जब आपका मन और शरीर कहे कि अब बस हो गया तो रुक जाओ, फिर दोबारा इसको प्रैक्टिस में लाओ। चलो करते हैं। हाथ पेट पे इसलिए रख रहे हैं कि you have to check that you are right और not when you going to exhale. जब आप श्वास छोड़ रहे हो तो पेट आपका भीतर जाना चाहिए। श्वास लिए पेट नॉर्मल। चलो बच्चों कंटिन्यू इसे कपालभाति। और जो आप सभी नाश्ता करके भी बहुत लोग आए होंगे, ब्रेकफास्ट घर से करके आए, वो इसे मत करो, वो बस ब्रीदिंग करो फास्ट, ठीक है। चलो स्टार्ट। और बहुत सारे बच्चे सुबह सुबह बाथरूम नहीं जाते, ब्रश तो कर लेते हो आप, लेकिन उठ के पॉटी स्कूल में जाते हो, लैट्रिन आप नहीं जा पाते या आपको नहीं आती, तो इसके लिए बच्चों आप गुनगुना पानी, थोड़ा गर्म लुक वार्म वाटर पियो, और उसके बाद तीन आसन, ये तीनों आसन भी आपको हाइट और वेट को मेंटेन करने में सहयोगी होते हैं, तो उसी से आज शुरुआत कराएंगे। चलो कपालभाति हो गया। इसे दो चार पांच मिनट रोज सुबह जब फ्रेश होके आओ तभी आओ। जब आप कपालभाति करोगे तो कपाल जो ललाट है आपकी और जो फेस है उसमें एक ग्लो आएगा, वो एक चमक सी आ जाएगी, ठीक है। तो कपालभाति जरूर आपको रोज सुबह करना है, इससे पूरा शरीर, पूरा सेहत जुड़ा हुआ है। हमारे परम पूज्य स्वामी रामदेव महाराज जी, बाबा रामदेव जी करोड़ों लोगों को कपालभाति करा के स्वस्थ बनाए। कई लोग, कई महिलाएं, कई बुजुर्ग, कई लोगों का वजन नियंत्रित हुआ, कंट्रोल हुआ। तो ये वो कपालभाति है। लेकिन बहुत सारे लोग जिनको हाई बीपी था, थोड़ा सा थायराइड बढ़ा है, किसी को डायबिटीज है, वो लोग इसे गलत तरीके से करके कुछ लोग बीमार भी हुए। ये जब हम योग सेंटर और जब हॉस्पिटल में बैठते हैं तो पता चलता है कि वो तो कपालभाति कर रहे थे, फिर भी उनकी बीपी बढ़ रही है। तो इसलिए बच्चों कभी भी किसी कुशल योग शिक्षक के गाइडेंस में सलाह दिया करो किसी को कि हाँ, और आपको किसी को सजेस्ट सलाह नहीं देना, आपको बस बताना है कि ये ऐसे नहीं, आप किसी एक्सपर्ट से पूछिए।